Hello guys, I am Poonam Sikarwar और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे PCOD पर। PCOD जिसका कि मतलब होता है पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम, जिसको कि PCOS भी कहा जाता है। ये एक ऐसी बीमारी है जो हर 10 में से एक विमेन को होती ही होती है। और PCOD जो होता है वो ऐसा नहीं है कि वो मैरिड ही विमेन्स को होती है या अनमैरिड को होती है, ये किसी भी विमेन को हो सकती है। PCOS जो है इसको कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी होता है और ये कंट्रोल होती है आपकी डाइट से, आपकी रेगुलर एक्सरसाइज से और आपकी दवाइयों से। अगर जो लेडीज़ अपनी इस बीमारी पर ध्यान नहीं देती हैं तो उनको फ्यूचर में बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस को फेस करना पड़ता है। लाइक उनको हाई बीपी हो जाता है, हाई डायबिटीज़ हो जाता है, उनके पीरियड्स बहुत इरेगुलर हो जाते हैं, कैंसर हो जाते हैं। ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जो लेडीज़ को फेस करनी पड़ती हैं। इसलिए अगर आपको PCOD है तो आपको अपनी डाइट का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है। आपको ये सुनिश्चित करना बहुत ज़रूरी है कि आपको क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपकी PCOD को और वर्स कर सकती है और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनसे PCOD जो है वो कंट्रोल हो सकता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसी ही चीज़ों के बारे में बता रही हूँ कि कौन सी डाइट आपको लेनी चाहिए और कौन सी डाइट नहीं लेनी चाहिए। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनसे आपको दूर रहना चाहिए और अपनी डाइट का बहुत ध्यान रखना चाहिए। जो पहली चीज़ है वो है कि आपको कभी भी वाइट राइस और वाइट ब्रेड नहीं खाना चाहिए। आपको सफ़ेद चावल और सफ़ेद ब्रेड बिल्कुल नहीं खाना है क्योंकि इसमें इंसुलिन की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है और इससे आपकी PCOD जो है वो बहुत ज़्यादा आपको परेशान कर सकती है। जो सेकंड थिंग है वो है कि आपको मैदा वाला फूड बिल्कुल नहीं खाना है। मैदा होता है आपके चाउमीन हो गया, आपका पिज़्ज़ा हो गया, पास्ता हो गया, बर्गर हो गया, ऐसी चीज़ों से बिल्कुल आप दूर रहें अगर आपको PCOD है तो। जो थर्ड थिंग है वो है आपको बहुत ज़्यादा फास्ट फूड नहीं खाना है, ऑयली फूड नहीं खाना है। फोर्थ है कि आपको बहुत ज़्यादा शुगरी मटेरियल्स नहीं खाने हैं, बहुत ज़्यादा चीनी वगैरह कंज्यूम नहीं करना है, ना ही आपको बहुत ज़्यादा चीनी वाले जूसेस वगैरह कंज्यूम करने हैं क्योंकि उनसे भी इंसुलिन बढ़ जाता है और उससे भी आपको बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। इसके अलावा क्योंकि PCOD में बहुत ज़्यादा भूख लगती है और अगर आप बहुत ज़्यादा खाएंगी तो आपका बहुत ज़्यादा वेट गेन भी होगा। मतलब आप ये सोचिए कि PCOD में 50% ऐसी लेडीज़ होती हैं जिनको बहुत ज़्यादा वेट गेन हो जाता है। तो अगर आप अपने वेट को कंट्रोल करना चाहती हैं तो आप 2 या 3 बार खाएं, लेकिन बहुत कम कम अमाउंट में खाएं। अगर आप कम कम अमाउंट में खाएंगी तो आपका वेट गेन ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा खाएंगी तो आपका ओवरवेट हो जाएगा और आपकी PCOD में बहुत ज़्यादा आपको प्रॉब्लम आएगी।
अब हम बात कर लेते हैं कि PCOD में ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिनको आपको खाना चाहिए और कौन सी चीज़ों को आपको अपनी डाइट का पार्ट बनाना चाहिए। देखिए, आप इसमें प्रोटीन डाइट ले सकती हैं। जो भी चीज़ें जिनके अंदर प्रोटीन होता है, लाइक एग हुआ, दालें हुई, वो आप आराम से कंज्यूम कर सकती हैं क्योंकि प्रोटीन से आपका वेट नहीं बढ़ता है और आपका पेट भी जल्दी भर जाता है। सेकंड है कि आप कोई भी फ्रूट या वेजिटेबल खा सकती हैं। फ्रूट या वेजिटेबल्स पर कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं होती है, जो मन करे आप फ्रूट एंड वेजिटेबल्स खाएं। जो थर्ड थिंग है वो है कि आप गेहूं का आटा, बाजरे का आटा और अगर आपको ब्रेड खाने का मन है तो ब्राउन ब्रेड, मतलब गेहूं से रिलेटेड चीज़ खा सकती हैं, लेकिन चावल और वाइट चीज़ों से ज़्यादा दूर रहें, जैसे कि चावल हो गया, आपका वाइट ब्रेड हो गया, इन चीज़ों से आपको दूर रहना है, लेकिन गेहूं से बनी हुई चीज़ों को आप कंज्यूम कर सकते हैं। इसके अलावा जो आपको डेली चीज़ कंज्यूम करनी है वो है एप्पल साइडर विनेगर। अगर आप एप्पल साइडर विनेगर डेली एक चम्मच कंज्यूम करती हैं तो उससे आपको PCOD में बहुत राहत मिलेगी। सेकंड है, आप दालचीनी कंज्यूम कर सकती हैं। दालचीनी को चाहे चाय में डाल के, चाहे किसी और तरीके से अगर आप कंज्यूम करेंगी तो उससे भी आपको PCOD में बहुत राहत मिलती है। एंड जो थर्ड थिंग है, आपको मेथी दाने कंज्यूम करने हैं। मेथी दाने जो होते हैं वो भी PCOD में बहुत हेल्पफुल होते हैं। तो ये तीनों चीज़ें अगर आप कंज्यूम करेंगी तो आपको PCOD में बहुत हद तक राहत मिलेगी। प्लस आपको अपनी एक्सरसाइज भी मेंटेन रखनी है, आपकी दवाइयाँ भी मेंटेन रखनी है और बहुत ज़्यादा वेट नहीं बढ़ने देना है, नहीं तो आपके लिए बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। और अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक एंड शेयर करें। मैं बहुत जल्दी एक और इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आऊँगी। तब तक के लिए take care of yours and bye bye.